नवश्कार में ओप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर पटना सदर अंचल को तीन भागों में बाटने वाले प्रस्ताफ पर काम तेज साथ रिक जगों पर होगी महिला पलिस कर्मियों की तैनाती बिहार में तूफान जवाद का दिख सकता है असर बिहार में मिले कोरोना की मातरे एक वरी रखन सर पर होगा स्टेडियम का अंदर मान अब जले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की और वस्तार से फ्लाइट से बिहार आने वाले सभी यात्रियों के लिए जारी हुई नई गाइडलाइन बिहार आने वाले सभी हवाई यात्रियों के लिए हैं सूश्रा फ्लाइट से सफर करने वाले सभी या यात्रियों का एंटिजिन टेस्ट भी करवाय जाएगा हालाकिन सबके बीच वैसे यात्री जिनके पास 72 घंटे का आर्टी पीसियार रिपोर्ट नेगेटिव होगा उन्हें आंटिजिन टेस्ट से छूट दी जा सकती है इसके साथ ही विदेश यात्रा से लोटे यात्री देखने को मिल सकता है मौसम विभाग के नुसार कई जिलों में इसका आसर देखने को मिलेगा इसकी वज़े से बादल चाहे रहेंगे मौसम विज्ञानी को की माने तो कुछ जखो पर बारिश भी हो सकती है मौसम विभाग ने साफ कहा है कि इसका आसर सोंवार तक बरी रह अब उमीद यही जताई जारी है कि चक्रवातिय प्रभावों का असर कम होते ही प्रदेश में ठंड बढ़ जाएगी और नियुन्तम तापमान में 3-4 डिग्री तक गिरावटा सकती है। अब दक्षिन आफ्रिका में ओमीक्रोन वेरियंटे सबके चुंता वढ़ा दी है। राजसरकार के वकील से पटना हाई कोट है खफा। पटना हाई कोट ने एक मामले में सुनवाई के दौरान राजसरकार का पक्ष रखने वाले अधिवक्ता पर अपनी नाराजगी दिखाई है। दरसल कोट ने पहले पारिट किये गया एक अधालती आदेश के समन्द में उक्त अधिवक्ता से सवाल किया था लेकिन अधिवक्ता के द्वारा सपश्ट उत्तर नहीं दिया गया। जिसकी बाद हाई कोट के जस्टिस राज़ुन गुपता के खंड़ पीट ने अब राजसरकार की किसी जिम्मदार अधिकारी को व्यक्तिकत तोर पर उपस्तित होने का आदेश दिया है। इसके तहट कोट ने सिक्षा अविभाग के प्रधान सच्चिफ को वैसे अधिकारी को अगली सुनवाई में मौझूद रहने को कहा है जो सच्चिफ से नीचे के रैंक के ना हो। ये मामला बी आरम बेटकर युनिवरसिटी के चौधर फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर को पेसके दिये जाने से जुड़ा हुआ था मामले में अगले महीने सुनवाई होगी। अनुमंडल पुलीस पदाधिकारी और पुलिस अधिक्छक को जैसे सभी छेत्रिय पदाधिकारियों को सिक्षन संसानों बालिका और महिला होस्टल बाजार सारजुनिक महानादी स्थानों पर महिला पुलिस कर्मियों की प्रतिन्युक्ती करने का निर्देश दिया गया है वरिष्ट पत्रकार विनोद दुआ के निधन पर सीम नितीश ने जताया शोक बीते दिन जाने माने वरिष्ट पत्रकार विनोद दुआ ने लंबे बमारी के बाद दुनिया को अलविदा कह दिया जिसके बाद से ही पत्रकारिता जगत में शोक की लहर दोर गई है वहीं सीम नितिश रेभी विनोध दुआ के गुजर जाने पर अपनी शोख सम्वेदा व्यक्त की है जुसके तेहत उन्होंने कहा कि विनोध दुआ ने देश के बड़े मीडिया संसानों में कांग किया है और अपनी अलग पहचान बनाई है उन्हाने पत्रकारिता की शेत्र में उत्कृष्ट योगदान दिया है भारे सरकार ने साल 2008 में उन्हें पद्मिश्री पुरसकार से भी समानित गिया था उनके निधन से पत्रकारिता ज्योगत में पुर्डिया शती हुई है मुख्य मंत्री ने दिवंगत आत्मा की चिर्शांती और उनके परजनों को दुख की इस घड़ी में धहरेधारन करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्राथना की है बिना टिकेट यात्रा करते पकड़े गए साड़े तीन लाख रेल यात्री यात्री गण कुर्पया धियान दे मधिरेल द्वारा बिना टिकेट और उचित प्राथिकार की यात्रा पर रोक थांग के लिए इन दिनों विशेश अभियान चलाया जा रहा है नवंबर में बिना टिकेट यात्रा के कुल 3,49,340 मामले सामने आए हैं जो से रेलवे को जुर्माने के रूप में 20 करोड 10 लाख से अधिकार राजस्व प्राप्त हुआ है मुखे जन संपर का धिकारी राजेश कुमार ने बताया कि कोरोना कार के पुर्व नवंबर 2019 की तुल्ला में नवंबर 2020 में बिना टिकेट और बगएर उचित प्राधिकार के यात्रा और दंड स्वरू प्राप्त होने वाला राजस्व तीन दशमलब 0.05 और 40.67 प्रतिश् पुर्व मधरेल ने सुरक्षात्मक कदम उठाया है नियुंतम तापमान में आई गिरावर राजधानी पटना सहित पुरे राजुबे रविवार को हलके से मधिमसर का कोहरा चाय रहा 24 घंटे के भीतर पटना में नियुंतम तापमान में 18 डिग्री से गिर कर 17 पर जा तापमान में जारी गिरावत होने के संभावना के कारण ठंड और बढ़ने की संभावना है रविवार को हलकी बुंदा बांदी और अन्य हिस्व में आंचिक रूप से बादल शाय रहने का पुर्वानुमान है बिहार में मिले एक कोरोना के मात्रेक मरीज स्वासवभा के जानकारी के नुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर एक मरीज की पुष्टी हुई है जिसके बाद बिहार में अक्टिव मरीजों की संभाविज जिलों की बात करें तो पटना में केवल एक मरीज की पुष्टी हुई है वही अन्य किसी भी जिले म एक भी मरीज की पुष्टी नहीं हुई है, इसके साथ ही बीते दिन के पिशे 24 घंटे में कुल मिलाकर 1,83,133 सैंपल की जाज की गई, वहीं 8 मरीज ठीक हो कर घर बापस लोटे हैं बिहार में फिर्स डोस लेने वालों की संख्या बढ़ी ओमिक्रॉन की कारण फैले दहशत के चलते राजधानी पटना के वाक्सिनेशन सेंटर पर वाक्सीन लेने के लिए लोगों की तादाद बढ़ गई है आश्वेरी की बात इसमें ये है कि फर्स डोस वाले लोगों की संख्या काफी अधिक हो गई है प्रखन स्तर पर होगा स्टेडियम का अंदर्मान हाली में वधायक श्रियसी सिंग ने देश के लिए गोल्ड मेडल जीतने का काम किया है जिसके बाद से उनकी सराहना वधान सभा से लेकर सीम नितीश ने भी की साथ ही उन्हें मेडल दे कर सम्मानित भी किया गया था इन सब की बीच अब श्रियसी सिंग ने बिहार में स्टेडियम का जाल बिछाने का अंदर्मान कर आया जाएगा लेकिन प्रकंट स्तर पर स्टेडियम का अंदर्मान कर आया जाएगा। इसके साथ ही विकास को लेकर श्यसी सिंग ने कहा कि शहर के जलजमाव की समस्या को दूर करने के लिए DPR तयार कर लिया गया है और बहुत जलद ही ड्रेनिज सिस्टम पर काम शुरू होगा। पंचाय चुनाव के बाद सीम नितीश की सेना में दिख सकता है बदलाव। प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। उमीद की जा रही है किसके बाद जदियों में बदलाव की जो प्रक्रिया भी थम गई है उसको वगती मिलेगी। तेश प्रताप यादव ने पटना की बच्ची को गिफ्ट किया पच्चास हजार रुपे का आईफोन। तेश प्रताप यादव अपने अतरंगी अंदास की कारण हमेशा सुर्ख्यों में बन रहते हैं। एक बार फिर से तेश प्रताप यादव चर्चा का पातर बन गया है। क्यूंकि बीते दिन उन्हाने रह चल की बच्ची को पच्चास हजार का फोन गिफ्ट किया है। शनिवार को उन्हाने गरीब बच्ची को बड़ा सर्प्राइज ले दिया। पटना की सरकों पर घूम कर कलम बेचने वाली एक गड़ी लड़की को तेश प्रताप ने पच्चास जार रुपे का अपल फोन गिफ्ट किया। इस पूरे वाक्या को तस्वीर सहीत उन्हाने अपने इंटरनेट मीडिया पर साजह किया। और साथ ही कहा कि उन्हाने बच्ची को इस मुबाइल का इस्तमाल कर पढ़ने के लिए प्रेजित किया है। तो यहां अंचल कारियाले के अंतरगत मुस्लाम पुरहाट से लेकर के पटना सिटी तक के एलाके शामल होने की संभावना जुदाई गई है। और साथ ही किसी तरह पटना ग्रामीन प्रोखंट से अंचल कारियाले के तहत उनीस मौजाद, शेपंचायत और तीन हलका प्रस्तावित है। जिसकी जानकारी डीम डॉक्टर चंदर शेखर सिंग ने दी है, साथ ही बताया है कि पटना सदर से अंचल का छेतर फल पहले से काफी बड़ा है। यह थोड़ा emotional है, हम सब जल्दी घर जाना चाहते हैं, इसलिए हम follow on देने के लिए कहते हैं कि आप हावी हो रहे हैं, आप 263 रन से आगे हैं और उसे खत्म करिये, यह broadcaster की सोच है, कुछ प्रसंट्रक भी ऐसी सोच रखते हैं कि अगर आप जल्दी खत्म कर सकते हैं तो करे अगर हमने 250 की बढ़त के साथ follow on दिया होता तो जीत भी जाते तो भी हम उन सभी को out कर देते और सब जल्दी घर चले जाते लेकिन टीम ऐसा नहीं सोच सकती, इसलिए वो वहाँ हैं, तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अन चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना भूले, धन्यवाद